Hello everyone, welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने घरों में बिल्कुल सुरक्षित होंगे। आज के इस वीडियो में हम Computer एब्रीविएशन देखने वाले हैं। कल के लेक्चर में मैंने आपको कुछ एब्रीविएशन कराए थे, आज हमें उसके आगे के एब्रीविएशन को देखना है। आइए देखते हैं। यहाँ पर आज मैं ऐप से शुरू करने वाली हूँ। सबसे पहले हम ऐप से शुरू होने वाला फोर्ट्रेन को जानते हैं। फोर्ट्रेन आपकी एक लैंग्वेज होती है। फोर्ट्रेन का आपका जो full form होता है वो होता है फॉर्मूला ट्रांसलेशन। फार्मूला ट्रांसलेशन आपका फोर्ट्रेन का full form होता है। पूछा जाता है आप लोगों से, याद रखिएगा formula translation. F T P, F T P ये आपका एक तरीके का प्रोटोकॉल होता है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। याद रखिएगा एफ टी पी का full form क्या होता है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। नेक्स्ट है हमारा फ्लॉप्स। फ्लॉप्स का full form होता है floating point operations per second. तो यहाँ पर आपको फ्लॉप्स का full form याद रखना है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपका flops. Floating point operations per second होता है, ठीक है, floating point operations per second ये आपके फ्लॉप्स का full form होता है। नेक्स्ट हमारा जीबी, अगर ये स्मॉल में है तो बिट होगा, अगर कैपिटल में है तो बाइट होगा, ठीक है। वैसे मैंने आप सभी को बताया हुआ है कि जब आपके आठ बिट मिलते हैं तब हमारा जाके एक बाइट बनता है। क्या बनता है? एक बाइट बनता है। तो इसमें आपको याद रखना है कि आपका अगर स्मॉल में है तो ये बिट होगा और कैपिटल में है तो बाइट होगा। ओके, सो अगर आपका जी बी है तो ये आपका क्या होगा, गीगा बिट होगा, अगर कैपिटल में है तो गीगा बाइट होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा जी आई एफ। आप सभी लोग जी आई एफ जो आपके हैं इन सबको सेंड करते ही होंगे, जब कभी भी हम चैटिंग वगैरह करते हैं तो वहाँ पर एक ऑप्शन होता है जी आई एफ का, है ना, मैंने देखा है, तो आप लोग एक बार देखिएगा, होता है इस तरीके से। तो जी आई एफ का full form होता है ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। क्या होता है? ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट, ये आपके जी आई एफ का full form होता है। Very very important, G I F का full form पूछा जाता है, ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। नेक्स्ट है हमारा G S M. G S M का full form होता है global system for mobile communication. Global system for mobile communication, G S M, very very important, G S M का full form पूछा जाता है। Global system for mobile communication क्या होता है? Global system for mobile communication. G U I, G U I का full form होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। क्या होता है? ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, ये आपके जी यू आई का full form होता है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा H L L. H L L का full form होता है हाई लेवल लैंग्वेज। क्या होता है? हाई लेवल लैंग्वेज होता है, जिसमें आपकी जावा वगैरह आती है, कोबोल आता है। H T M L, H T M L का full form होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। पूछा जाता है एच टी एम एल का full form hyper text markup language, ये आपका full form होता है किसका? एच टी एम एल का। नेक्स्ट हमारा H T T P.
S T T S T T P का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ये आपका प्रोटोकॉल है, याद रखिएगा। हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल आपके एच टी टी पी का फुल फॉर्म होता है। देखिए एक तो होता है आपका एच टी एम एल जो कि आपका लैंग्वेज है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। दूसरा है आपका H T T P, H T T P होता है आपका हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ठीक है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं आई। आई में सबसे पहले आई ओ एस। आई ओ एस का फुल फॉर्म होता है आपका आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या होता है? आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम। ये आपके आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम जो है, क्या फुल फॉर्म किसका है? आई ओ एस का फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है हमारा आई पी। आई पी का फुल फॉर्म होता है हमारा इंटरनेट प्रोटोकॉल। टीसीपी आईपी आपने पूरा देखा होगा, टीसीपी आईपी, तो जो आईपी होता है इसमें बाद में, या ये आपका क्या होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल को रिप्रेजेंट करता है। टीसीपी आईपी ये होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी होता है आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल। देखिए ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी आप सभी को पढ़ा चुकी हूँ, इस वजह से मैं इनका डिस्कशन नहीं कर रही हूँ कि फोर्ट्रान क्या है, एफटीपी क्या है, एंड आपका जे ये जो बेसिकली आपने जी यू आई वगैरह पढ़ा है, ये सब मैं आपको ऑलरेडी लेक्चर्स में पढ़ा चुकी हूँ। तो यहाँ पर मैं अलग से अगर डिस्कस करती हूँ तो ये जो एब्रीविएशन का जो वीडियो है वो बहुत बड़ा हो जाएगा, चूँकि हम यहाँ पर एब्रीविएशन पढ़ रहे हैं तो उसी पर फोकस करिए आप लोग। और ये सारे टर्म्स मैं आपको डिस्कस कर चुकी हूँ जो मैंने Computer के लेक्चर्स दिए हुए हैं। आप लोगों में से जो भी इंटरेस्टेड हैं, जिनको Computer पढ़ना है अच्छे से, तो वहाँ पर मैंने एक एक बेसिक से कवर कराया है, आप वहाँ पर जाकर पढ़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा I S D N. I S D N का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क। क्या होता है? इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क। ये आपके आई एस डी एन का फुल फॉर्म है, आई एस डी एन याद रखिएगा। आई एस डी एन का फुल फॉर्म क्या है? Integrated services digital network. Next है हमारा जे। जे से शुरू होने वाले में है J P E G, very very important. J P E G का फुल फॉर्म आपसे पूछा जाता है, ये बेसिकली आपके इमेज का फॉर्मेट होता है। तो यहाँ पर याद रखिएगा जे पी ई जी इसका फुल फॉर्म है आपका जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप, ठीक। क्या है आपका जे पी ई जी का फुल फॉर्म क्या है? जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप होता है। मैंने आप सभी को वीडियो का फॉर्मेट बताया है, ऑडियो का फॉर्मेट बताया हुआ है, वहाँ पर आपसे डिस्कस किया गया था कि वीडियो के फॉर्मेट क्या होते हैं, ऑडियो के फॉर्मेट क्या होते हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जे पी ई जी आप सभी को याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा एल से शुरू होने वाले, जिसमें सबसे पहले आता है हमारा लैन। लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? Local area network. L E D, L E D आप सभी लोगों ने देखी होगी, तो एल ई डी का फुल फॉर्म होता है लाइट एमिटिंग डायोड। क्या होता है? लाइट एमिटिंग डायोड होता है। एल ई डी भी आपके एक तरीके का मॉनिटर ही होता है, तो लाइट एमिटिंग डायोड ही आपका फुल फॉर्म होता है। लिस्प, ये आपका क्या है? लिस्प का फुल फॉर्म होता है लिस्ट प्रोसेसिंग। क्या होता है? लिस्ट प्रोसेसिंग आपके लिस्प का फुल फॉर्म होता है, पूछा जाता है लिस्प का फुल फॉर्म भी आप लोगों को याद रखना है। एल ई डी का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है आपसे, और लिस्प का भी लिस्ट प्रोसेसिंग याद रखिएगा।
अब हमारा एल फिनिश हुआ, हम बात करते हैं एम की। एम में आपका आता है मैन। मैन का फुल फॉर्म होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। जैसे आपने लैन पढ़ा वैसे ही मैन होता है। मैन का फुल फॉर्म होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ठीक। तो मैन आप लोगों को याद रखना है, M I C R very very important. M I C R ये इसका जो फुल फॉर्म है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, या फिर आपका इसमें आपका रीडर भी होता है, तो आपको दोनों याद रखना है, मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन या फिर magnetic ink character reader, very very important. M I C R का फुल फॉर्म पूछा जाता है। नेक्स्ट है हमारा मिप्स। देखिए मिप्स का फुल फॉर्म याद रखिएगा, मिप्स का फुल फॉर्म होता है मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड। क्या होता है? मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड। ये मिप्स का फुल फॉर्म है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मिप्स भी आपका इंपॉर्टेंट होता है, पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट हमारा ओ से शुरू होने वाले, जिसमें सबसे पहले आता है हमारा O M R. O M R का फुल फॉर्म होता है आपका ऑप्टिकल मार्क रीडर। क्या होता है? ऑप्टिकल मार्क रीडर हमारा फुल फॉर्म होता है ओ एम आर का। O T P, O T P आप सभी लोगों के पास आता होगा, जब कभी भी हम कुछ इंपॉर्टेंट सा काम करते हैं, जैसे कोई फॉर्म फिल करते हैं तो वहाँ पर हमारे पास एक ओ टी पी आता है, ताकि वो जांच कर सके कि आप, आपका जो इन्फॉर्मेशन है वो सही नंबर पर जा रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर ओ टी पी का फुल फॉर्म होता है आपका वन टाइम पासवर्ड। क्या होता है? वन टाइम पासवर्ड आपका ओ टी पी का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट है हमारा पी। पी में आपको याद रखना है P to P. P to P का फुल फॉर्म होता है peer to peer. P to P का फुल फॉर्म क्या होता है? पीयर टू पीयर। ये आपका फुल फॉर्म होता है पी टू पी का। जैसे आपने लैन और मैन पढ़ा वैसे ही आपका होता है पेन और एक होता है बैन। वो आप डब्ल्यू में पढ़ेंगे तो वैन का फुल फॉर्म होता है वाइड एरिया नेटवर्क, पेन का फुल फॉर्म होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? पर्सनल एरिया नेटवर्क आपके पेन का फुल फॉर्म है। P D F very very important, portable document format. P D F का फुल फॉर्म क्या होता है? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, ये आपके पीडीएफ का फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा P S T N, public switched telephone network. Public switched telephone network P S T N का फुल फॉर्म होता है पब्लिक स्विच्ड टेलीफोन नेटवर्क, ठीक। पोस्ट, पोस्ट का फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, ये आपके पोस्ट का फुल फॉर्म होता है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। ये किसका फुल फॉर्म है? पोस्ट का फुल फॉर्म होता है power on self test. Next है हमारा आर से शुरू होने वाले, जिसमें सबसे पहले होता है आपका रैम। चूंकि मैं आपको रोम बता चुकी, रोम का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है रीड ओनली मेमोरी। अगर मैं पी रोम की बात करूं तो पी रोम का फुल फॉर्म होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। अगर मैं इसमें ई जोड़ दूं तो इसका फुल फॉर्म क्या होगा? Erasable programmable read only memory. अगर इसमें डबल ई जुड़ जाए तो आपका electrically erasable programmable read only memory. इतना आप लोगों को याद रखना है कि आपके जो ये जो आपका बेसिकली, अ, रोम का फुल फॉर्म क्या है, पी रोम का फुल फॉर्म क्या है, ई पी रोम का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, पूछा जाता है आपसे। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखते हैं R T F. R T F याद रखिएगा, very very important. R T F, R T F का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है आपका रिच टेक्स्ट फॉर्मेट। क्या होता है? रिच टेक्स्ट फॉर्मेट होता है। रैम का मैं बताना भूल गई, रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी आपके रैम का फुल फॉर्म होता है।
रैम का फुल फॉर्म आपको याद रखना है। और इसमें आपके जो रैम है इसमें आपसे एस रैम पूछा जाता है। एस रैम एक होता है एस रैम, दूसरा होता है आपका डी रैम। एस रैम का याद रखिएगा static, static random access memory. D RAM का फुल फॉर्म होता है dynamic, dynamic random access memory. तो ये आपसे पूछे जाते हैं बेसिकली, आप लोगों को याद रखना है। रैम का फुल फॉर्म होता है random access memory. S RAM पूछा जाए तो static random access memory, D RAM पूछा जाए तो डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये आपके फुल फॉर्म होते हैं। तो अब हम बाकी के बचे हुए एब्रीविएशन को भी एक बार देख लेते हैं। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले है आपका S M T P. S M T P का फुल फॉर्म होता है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। जिस तरीके से आपने एफ टी पी का फुल फॉर्म पढ़ा था, मैंने आपको एफ में पढ़ाया था F T P file transfer protocol, उसी तरीके से एस एम टी पी का याद रखिएगा सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट है एस एम टी पी का फुल फॉर्म आपके लिए, इसको आप स्टार मार्क करिएगा। नेक्स्ट है हमारा S Q L. S Q L का फुल फॉर्म होता है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, ये भी आपसे पूछा जाता है। एस क्यू एल का फुल फॉर्म आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा सिम। सिम का फुल फॉर्म होता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। क्या होता है? Subscriber identity module, very very important. SIM का फुल फॉर्म आप सभी से पूछा जाता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। चूँकि देखिए मैंने कंप्यूटर साइंस से बीटेक किया हुआ है तो मुझे इतना आइडिया है कि आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है। तो मैं आपको आश्वासन देती हूँ कि इस वीडियो में जितने भी आपको एब्रीविएशन मिल रहे हैं, अगर आपसे कभी भी किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में एब्रीविएशन से क्वेश्चन बनेगा तो इससे आगे आपसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, इन्हीं में से आपसे पूछ लिया जाएगा। तो बस आप इन्हीं को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा टी। टी में आता है आपका टी सी पी यानी कि ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। क्या होता है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ये आपके टी सी पी का फुल फॉर्म है, transmission control protocol. T F T thin film transistor, क्या होता है? थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, ये टी एफ टी का फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा। एक मिनट दीजिए आप लोग, ये पेन थोड़ा सा हल्का चल रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं आप यू से शुरू होने वाले, यू में सबसे पहले आता है आपका U R L. U R L का फुल फॉर्म होता है आपका यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या होता है? Uniform resource locator, very very important. U R L का फुल फॉर्म आप सभी से पूछा जाता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। मैं अगेन कहूँगी कि मैं यहाँ पर आपको यहाँ डिस्क्राइब नहीं कर सकती कि यू आर एल क्या है, बिकॉज ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी आप लोगों को बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुकी हूँ। यहाँ पर डिस्कस करने का मतलब है कि आप लोगों का भी टाइम जाएगा और यहाँ पर आप लोगों को भी लगेगा कि जब हम एब्रीविएशन पढ़ रहे हैं तो उसी पर फोकस करें। तो आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं जो आपके कंप्यूटर के कोर्स के एकदम से आपका जो, उम, एक, आपको जहाँ पर सारी चीज़ें मिल जाएंगी तो वो वीडियो आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा यूपीएस। यूपीएस का फुल फॉर्म होता है अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई। यूपीएस का फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जाता है, अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई, ये आपका क्या होता है? यूपीएस का फुल फॉर्म होता है अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यूआरआई। देखिए एक है यूआरएल यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, एक है आपका U R I uniform resource identifier. याद रखिएगा यू आर एल का फुल फॉर्म होता है uniform resource locator and U R I का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर। यहाँ पर याद रखिएगा आइडेंटिफायर है आपका, वरना आप कंफ्यूज हो जाएं, ठीक है। कई बार यहाँ पर आई से इंटरफेस करके ही दिया जाएगा और लोगों को लगता है कि ये आपका इंटरफेस ही सही है, नहीं, याद रखिएगा आपका यू आर आई में यहाँ पर आइडेंटिफायर होता है। नेक्स्ट है हमारा U S B. U S B का फुल फॉर्म होता है universal serial bus, very very important. U S B का फुल फॉर्म भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। यू एस बी का फुल फॉर्म है आपका यूनिवर्सल सीरियल बस। नेक्स्ट हमारा U L S I. U L S I का फुल फॉर्म होता है आपका अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। क्या होता है? अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, ये हमारा फुल फॉर्म होता है आपके यू एल एस आई का। नेक्स्ट हमारा UNIVAC, very very important. UNIVAC का फुल फॉर्म याद रखिएगा आप लोग, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक Computer, ये आपके यूनिवैक का फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा यूनिवर्सल ऑटोमेटिक Computer, ये आपकी यूनिवैक का फुल फॉर्म है, ठीक है। आइए यहाँ पर देखते हैं वी से शुरू होने वाले हैं। तो सबसे पहले आपका वी पी एन, वी पी एन का फुल फॉर्म होता है आपका वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। देखिए ये इस तरीके से जो आपको लिखा हुआ दिखे ना, तो ये आपका नेटवर्क के लिए है, ठीक है, नेटवर्क, ठीक। यहाँ पर याद रखिएगा वीपीएन का फुल फॉर्म ये भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारा वी ई यू, इसका फुल फॉर्म होता है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। क्या होता है? Visual display unit, very very important, याद रखिएगा आप लोग। जैसे आपने सी आर टी पढ़ा, ये भी आपका मॉनिटर होता है, वीडियो भी आपका एक तरीके का मॉनिटर है, तो आपको ये याद रखना है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। नेक्स्ट है हमारा V L S I. V L S I का फुल फॉर्म होता है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। जैसे आपने यू एल एस आई पढ़ा है, अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, देखिए यहाँ पर पढ़ा है ना U L S I, ultra large scale integration, वैसे ही आपका वी एल एस आई है, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, ठीक, याद रखेंगे V L S I and U L S I exam में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हमारा डब्ल्यू डब्ल्यू से मैंने आप लोगों को बताया था, जब आपको लैन वैन बेसिकली पढ़ा है, यहाँ पर पेन भी बताया, उसी तरीके से वैन आपको पूछा जाता है, तो वैन याद रखिएगा वाइड एरिया नेटवर्क के लिए आपका वैन होता है, ठीक है, वाइड एरिया नेटवर्क आपका वैन के लिए होता है। WiFi, very very important, WiFi wireless fidelity, क्या होता है? वायरलेस फिडिलिटी आपका वाईफाई का फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा, पूछा जाता है एग्जाम में कई बार। वाईफाई का फुल फॉर्म तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक। नेक्स्ट है आपका W LAN, W stand for wireless and आपका एल एल ए एन आपका लोकल एरिया नेटवर्क, सिंपल सी बात है, तो वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क आपका हो जाएगा। लैन का फुल फॉर्म देखिए आप सभी को पता है, लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। अगर यहाँ पर डब्ल्यू जुड़ गया तो ये वायरलेस के लिए हो गया, तो wireless local area network, simple सी बात है यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर W W W, very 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 important, W W W का फुल फॉर्म अक्सर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, वर्ल्ड वाइड वेब। क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब होता है, ठीक है, पढ़ चुके हैं आप लोग सारी चीज़ें, ठीक।
डब्ल्यू लैन के बाद आपका आता है W W W, very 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 important. आपसे डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म पूछा जाता है, वर्ल्ड वाइड वेब। क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब। ये आप लोगों को याद रखना है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड वाइड वेब। ये आपका फुल फॉर्म होता है डब्ल्यू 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 का, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब। ये गलत लिखा है वेब इस तरीके से, ये आपका वेब, वेब, वेबसाइट वाला, ठीक है, तो याद रखिएगा ये आपका world wide web full form होता है आपके डब्ल्यू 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 का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा, इसको हटा के इसको करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है, वेब, ठीक, याद रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट है हमारा वॉर्म। वॉर्म का फुल फॉर्म भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वॉर्म का फुल फॉर्म होता है आपका राइट वंस रीड मैनी। क्या होता है? राइट वंस रीड मैनी, याद रखिएगा, राइट वंस रीड मैनी, ये आपका फुल फॉर्म होता है वॉर्म का, ठीक। नेक्स्ट है हमारा X H T M L. X stand for extensible. क्या होता है? Extensible. H T M L hypertext markup language. क्या होता है? Hypertext markup language, hypertext markup language, याद रखिएगा, hypertext markup language, very very important. H T M L का फुल फॉर्म आप लोग पढ़ चुके हैं, जब मैंने एच आपको पढ़ाया था, हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। एक्स आपका एक्सटेंसिबल के लिए होता है, तो एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज हो गया है आपका, ठीक है, extensible hypertext markup language. X होता है आपका किसके लिए? एक्सटेंसिबल के लिए, इतना याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा एक्स एम एल। एक्स आपका एक्सटेंसिबल के लिए, एम मार्कअप के लिए, एल आपका लैंग्वेज के लिए, तो एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज, सिंपल सी बात है। XML and X H T M L का फुल फॉर्म पूछा जाता है, एक आपसे एच टी टी पी का फुल फॉर्म पूछा जाता है, आप लोगों को मैं बता चुकी हूँ हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल बताया था आप लोगों को। अब हमारा नेक्स्ट है बाई से, तो बाई में आप लोगों को सिर्फ आपको याद रखना है ये वाई वी है, ठीक है, यहाँ पर मैं लिखना भूल गई हूँ, वाई वी, इसका फुल फॉर्म होता है योटा वाइट। जब मैं आपको मेमोरी का रिप्रेजेंटेशन पढ़ाऊंगी तो आप लोगों को वहाँ पर एक ट्रिक के थ्रू समझाऊंगी कि आपका सबसे छोटा आपका मेमोरी का रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से होता है, कितना आपका जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा जेड, तो जेड में आपको जिप का याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिप का full form, zone information protocol. क्या होता है? जोन इंफॉर्मेशन प्रोटोकॉल होता है हमारा जिप का फुल फॉर्म। किसका? जिप का फुल फॉर्म है हमारा जोन इंफॉर्मेशन प्रोटोकॉल, ठीक। सो ये रहा हमारा जेड तक का आपके एब्रीविएशन, और आज का हमने टारगेट पूरा कंप्लीट किया, हमने ए से लेके जेड तक के जो आपके एब्रीविएशन है Computer के वो कंप्लीट कर लिए हैं। So congratulations and thank you so much thirty five thirty five thousand subscribers के लिए। मैं आज ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, आपको काफ़ी दिन बाद मिलेगा क्योंकि मुझे पहले से रिकॉर्ड करके रखना पड़ता है, मुझे घर जाना है इसलिए, और वहाँ पर तो बोर्ड है नहीं मेरे पास, इसलिए मुझे थोड़ा सा पहले से रिकॉर्ड करके रखना है और उतने दिन का मुझे एडवांस में रखना पड़ता है बिकॉज वहाँ कोई सुविधा नहीं है, तो आप लोग समझ सकते हैं उस चीज़ को। थैंक यू सो मच, दिल से धन्यवाद आप सभी लोगों को। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।